उत्पत्ती अध्याए 33 और याकूब ने आखे उठा कर देखा कि एसा चार सो पुरुष संग लिये हुए चला आता है तब उसने लड़के बालों को अलग-अलग बाट कर लिया और राहेल और दोनों लौंडियों को सौब दिया और उसने सब के आगे लड़को समेत लौंडियों को उसके पीछे लड़को समेत लिया को और सब के पीछे राहेल और यूसुप को रखा और आप उन सब के आगे बढ़ा और साथ बार भुमी पर गिरके दंडवत की और अपने भाई के पास पहुचा तब एसा उससे भेट कर और उसको रधे से लगा कर गले से लिपट कर चुमा फिर वे दोनों रो पड़े तब उसने आखें उठा कर स्त्रियों और लड़के बालों को देखा और पूछा ये जो तेरे साथ है सो कौन है उसने कहा ये तेरे दास के लड़के है जिन्हें परमश्वर ने अनुगरह करके मुझको दिया है तब लड़को समेथ लउंडियों ने आकर दंडवत किया फिर लड़को समेथ लिया निकटाई और उन्होंने भी दंडवत की पीछे यूसूप और राहल ने भी निकटा कर दंडवत की तब उसने पूछा तेरा ये बड़ा दल जो मुझको मिला उसका क्य प्रवयोजन है। उसने कहा यह कि मेरे प्रभु की अनुग्रह की दुरुष्टी मुझ पर हो। एसाव ने कहा हे मेरे भाई मेरे पास तो बहुत है। जो कुछ तेरा है वो तेरा ही रहे। याकुब ने कहा नहीं नहीं यदि तेरा अनुग्रह मुझ पर हो तो मेरी भेट ग् यही जी गई है ग्रहन कर, क्योंकि परमश्वर ने मुझ पर अनुग्रह किया है, और मेरे पास बहुत है, जब उसने उसको दबाया, तब उसने भेट को ग्रहन किया, फिर एसाम ने कहा, आ, हम बढ़ चले, और मैं तेरे आगे-ागे चलूँगा, याकुब ने कहा, है मेरे प रहा के जाए, तो सब के सब मर जाएंगे, सो मेरा प्रभू अपने दास के आगे बढ़ जाए, और मैं इन पशों की गती के अनुसार, जो मेरे आगे है, और लड़के बालों की गती के अनुसार धीरे-धीरे चल कर, सेर में अपने प्रभू के पास पहुचूंगा, एसाम उसने कहा, तो अपने संग्वालों में से मैं कई एक तेरे साथ छोड़ जाऊंगा, उसने कहा, यह क्यों, इतना ही बहुत है कि मेरे प्रभू की अनुग्रह की दुरुष्टी मुझ पर बनी रहे, तब एसाम ने उसी दिन सेईर जाने को अपना मार गलिया, और याकुब व सुकोत पड़ा, और याकुब जो पदनराम से आया था, सो कनान देश के शकेम के नगर के पास कुशल क्षेम से पहुच कर नगर के सामने डेरे खड़े किये, और भूमी के जिस खंड़ पर उसने अपना तंबू खड़ा किया, उसको उसने शकेम के पिता हमोर के पुत्रों के हाथों से एक सो कसितों से मोल लिया, और वहां उसने एक वेदी बना कर उसका नाम एललोहे इसराइल रखा.